दोस्तों को जय हिंद पंदमात्रम राम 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 आर्पीएफ कॉंस्टेबल एसाई की वेकेंसी का जो एक नोटिस आया हुआ था आज से कुछ दिन पहले 4660 पदों के लिए जिसके बारे मैंने आपको एट उजेट सारी जनकाई दी थी जिसका अप्लाई 15 अपरेल 2024 से स्टा तो इस नोटिस को लेकि बहुत सारे बच्चे मुझे कॉमेंट कर रहे थी कि नोटिफिकेशन नहीं दिया है आर्पीएफ की वेकेंसी नहीं आई है तो दोस्तों मैंने आपको इस टाइम पर खाया था कि आर्पीएफ की वेकेंसी 100% आई है मैं कोई भी आपको नहीं देता हूं अगर्छा इंफोरमेशन 100% जनमीन नहीं होता है तो मैं आपको इन्फोरमेशन परवाइदी नहीं कराता हूं तो आज फाइनल इंप्लॉमेट नीशपेपर जारी हो चुका है और इस वेकेंसी के बारे में सारी जनकारी इंप्लाव्मेट नीस परपर में दी गई है उसके बहुत बच्चे वह रहे थे कि इस टीचर नहीं है कहा उस टीचर नहीं वह कहा तो मुझे उससे कोई फरक नहीं पड़ता कौन क्या बोल रहा है मैं जो आपको इंफोर्मेशन देता हूं पूरा दोस्तों मेरा इसका पता आज आपको चल जाएगा देखिए यह हैं अब यह दोस्तों आप देख सकते हैं अब यह दोस्तों आप देख सकते हैं इंप्लोव में गरते हैं इंप्लोवमेंट नुश पेपर का पेज नंबर 23 है यहां पर आप आप जाके देख सकते हो हो यह इनपर अन्टीमेश पेपर में सारी जनकारी यहां पर देह जो नोटीश मैने आअसेवरों पेले दिखाय हुआ था वही NOTICE सेम नोटीस हैं ठीक है 4,660 वेकेंसी निकल के सामने आ रही है जिसका फॉह अप्लाई ठीक है 15-4-2024 से स्टार्ट है और लाज डेट रने वाला है 14-5-2024 मतलब 15 अप्रायल से RPF Constable ASI के वेकेंसी का फॉह अप्लाई स्टार्ट हो रहा है जोबी इनफORमेशन भाइज सौला मेरे बनाया है यह मुझे पता था कि घरउनवेन है ज़े कोई फेक नहीं है और इसकी तैर्यारी में आपको दोस्तों उक्से है based programs कर रहा है तो Constable में आप सबको पता है चार हजार प्लॉस पोस्टे निकली हुई है तो इसके लिए दोस्तों आप किरन पॉप्रिकेशन का प्रैक्टिस सेट बुक से प्रैक्टिस कर सकते हो जिसमें दोस्तों क्या है प्रिबिए सियर 2019 में जेस्टाप के एक्जाम हुए थे आर्पिए कॉंस्टेबल के उसका पूरा पुरी दोस्तों डिटेल पोस्टन आपको मिल जाएगा प्रैक्टिस करने के लिए और सिप्ट वाइज अगर आपको पोस्टन चाहिए प्रैक्टिस करने के लिए तो यह किरन पॉप्लिकेशन का दोनों पूरी-पूरी साहता कर देगी, जिसमें आपको Solve Paper में आपको मिल जाएगा 41 दोस्तों आपको Solve Paper में मिल जाएगा 41 सेट्स मिल जाएगा और Practice में आपको 22 सेट्स मिलने वाले हैं अधिन दोस्तों अगर आप Service Factory तयारी कर रहे हो पेपर हुआ था, उसका पूरा पूरी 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 साहता कर देगी, अगर आप Constable की तयारी कर रहे हो तो Constable की बूक ले सकते हो और Service Factory की तयारी कर रहे हो, तो Service Factory की दोनों बूक ले सकते हो इस चारो बूक का लिंक में वीडियो के डिस्क्रेशन में डाल दोंगा वहां सिस्बुक आप पर्चेस कर सकते हो, अपने सिलेक्शन को और भी तगरा कर सकते हो विए कि RPF Control ASI की वेकेंसी आ रही है, अब हम बात करते हैं इसके सिलाबस के उपर RPF Control ASI की वेकेंसी में सबसे पहले होते हैं exam, जिसे हम CVT कहते हैं अब बिटर बेस्ट examination, और अगर हम दो दोस्तों इसमें बात करें तो कितने नंबर कोशन आता है तो 120 नंबर के इसमें पूचा जाता है, और दोस्तों आपको 120 नंबर ही मिलते हैं अगर टाइम की बात करें, तो आपको 90 मिनिट का टाइम मिल जाता है, exam देने के लिए, मतलब एक घंटा 30 मिन का आपको टाइम मिल जाता है अगर हम दो दोस्तों इसके slabels की बात करें, तो इसके GKGS में 50 कोशन पूचा आता है, 50 नंबर के, math के 35 कोशन आते है, 35 नंबर के, visioning के 35 कोशन आते है, 35 नंबर के, total दोस्तों mark कहां पर देख सकते हो, 120 मार्क मिलता है, 120 कोशन के लिए इसके बाद दोस्तों मैंने negative marking भी बात करें, तो इसमें दोस्तों अगर आप तीन गलती करोगा तो आपको एक नंबर काट लिया जाएगा, और जो बच्चा दोस्तों आपका CBT qualified कर जाएगा, मतलब एक्जाम qualified कर जाएगा, उसको दोस्तों physical efficiency test और physical measurement test के लिए बुलाया जा इसका दोस्तों physical same ही होता है, किसी का physical अलग नहीं होता है, बस time थोड़ा से extra मिल जाता है, जैसे कि अगर दोस्तों आप constant farm भर होगे, तो आपका height दोस्तों 125 cm होना चाहिए, और female का 157 cm होना चाहिए, चेस्ट आपका normal 80 of lagad 5 cm बढ़ जाना चाहिए, मरग का छापी, यससे सम female का 152 cm और chest normal दोस्तों आपके, जो भी male candidate का normal 76 of lagad 81 cm हो जाना चाहिए, और जो भी पहारी एरिया के हैं, जैसे कि आपके दोस्तों होगे, गोरखा, मराठा, डोंगरा, तो इन लोग को भी height में छूट मिल जाता है, 163 cm का height मांगा जाता है, female candidate का 155, chest आपका normal 80 of lagad 5 cm बढ़ जाना चाहिए, देन दोस्तों अगर हम लोग बात करें, सब इस्पेक्टर के बारे में, कि सब इस्पेक्टर में क्या होता है, तो सब इस्पेक्टर की अगर हम लोग बात करें, तो सब इस्पेक्टर में भी same ही height मांगा जाता है, कोई भी height का category अलग नहीं है, same दोस्तों इ प्रविट के 14 फिट के होते हैं, high jump 4 फिट के, female का 9 फिट का long jump होता है और high jump 3 फिट का, लेकिन सबस्वेक्र अगर आप अप्लाई करोगे, तो 16 मिटर रनी के लिए time flow extra मिल जाता है, 6 मिल जाता है, 6 मिल तीस सेंगा time आपको मिल जाएगा physical में, और दोस्तो female candidate का 800 मिटर के लिए 3 मिट के जगा 4 मिट मिल जाएगा अब सबस्वेशन फिट का अप्लाई करोगे तो, long jump आपका 12 फिट का होता है, दोस्तो male candidate का, 9 फिट का होता है female candidate का, high jump होता है 3.9 इंच के आपके होते है male candidate के, और female candidate का 3 फिट का long jump होता है, और ये दोस्तों आपके physical हो गए, जो बच्चा medical qualify कर जाएगा, उसका दोस्तों बदन पर वर्धी चड़ जाएगा, और cut up up की बार बहुत high जा सकते हैं, क्योंकि vacancy बहुत दिन के बाद आती है, और बहुत दिन के बाद सज में आ रहे ही, और vacancy की बारे में तो मैंने आपको size run करी, वीडियो की starting में ही दे जी थी, vacancy तो 17-2024 से आपकी age की गड़ना की जाएगी, और दोस्तों यही आपके रहेंगे पूरा requirement process manager आपको size जनकारी दी है यह, और final employment newspaper भी आ चुका है, आप यहाँ पर देख सकते हैं, employment newspaper की जनकारी, तो यह पूरा-पूरी official है कि RPF constable और SI की vacancy आ रही है, वंदर अप्रेल से ही 4-plus start ह तो मैंने आपको पूरी जनकारी दे दी है, अगर कुछ भी doubt रह गया हो, RPF constable SI की vacancy को लेके, तो comments नहीं खुला हुआ है, मैं आपके लिए एक special वीडियो लाने वाले, प्रीवेस एरे cut-up की बात करेंगे, zone-wise, कि क्या RPF की cut-up होती, वो zone-wise आती है, किस zone में कितना cut-up होता रहे है, और post भी बहुत ही बवाल है, कोई दिक्कत नहीं, और post की चिंता मत करो, बस आप फारम भर देना, क्यूंकि दोस्तों ये post आप देखना 4,660 vacancy निकाले गए ना, बाद में बढ़के 12,000 plus vacancy हो जाएगी, तो post की चिंता मत करो, बस form भरना, और बदन पर वर्दी चर करने को भी तयार है, सिलेक्शन भी होगा, और मैं दोस्तों लोग नजारे भी देखेंगे, जैहिंद ये भात, कुछ भी डाउट हो, कॉमेंट्सन खुला, कॉमेंट कर देना, और जो मैंने बताया था, वही हुआ, official notice है, भाई, कोई fake information में provide नहीं करता हूँ, जो भी बोलत हो, वह 100% genuine होता है, इस वह हमेंट नीसपेपर बोल रहा है, मुझ खोल-खोल के, टिक है, जैहिंद ये,